Hello friends, welcome again. Friends, आज की वीडियो में हम class twelfth NCERT chemistry 30 अप्रैल फ्राइडे का होमवर्क देखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपके लिए सॉरी कि आज भी आपको टाइम से वीडियो नहीं मिल पा रही है और कल 29 अप्रैल थर्सडे को आपको वीडियो नहीं मिल पाई। तो कुछ काम से दोस्तों मैं बाहर चला गया था, इसलिए आपको ये वीडियो नहीं मिल पाई, ठीक है। बट आई होप कि आपने ये होमवर्क जो आपको कल वीडियो नहीं मिल पाई थी उसका आपने पाँच क्वेश्चन है ना वो कंप्लीट किए होंगे, ठीक है, मुझे आशा है ये, ठीक है। तो आज दोस्तों हम तीस अप्रैल फ्राइडे का होमवर्क CHEMISTRY का देख लेते हैं। तो इससे पहले दोस्तों यदि आप नए व्यूअर हैं, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है, और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये भी बता दे रहा हूँ कि आज दोस्तों केवल आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चंस मिलेंगे, है ना। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर एक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा एक है कि एक पेयजल के सैंपल, मतलब पीने वाला जल है, इस पीने वाले के जल, पीने वाले जल के सैंपल में chloroform C H C L three, ये थ्री लिखा है, पीने वाले जल के सैंपल में क्लोरोफॉर्म सहित अनेक अशुद्धियाँ, मतलब क्लोरोफॉर्म की अशुद्धियाँ तो हैं, उसके साथ अनेक अशुद्धियाँ भी इसमें मिक्स की गई हैं, ठीक है। माना एक कार्सिनोजन है, मतलब ये कार्सिनोजन है, मतलब ये जब पीने वाले जल में क्लोरोफॉर्म और अनेक अशुद्धियाँ मिला दी जाती हैं तो ये एक जहरीला टाइप का एक पदार्थ बन जाता है जिसको कार्सिनोजन कहते हैं, ठीक, ठीक है। इन अशुद्धियों का लेवल पंद्रह पीपीएम है, ये पंद्रह पीपीएम लिखा है, ठीक है। तो पीपीएम आपको पता ही है सांद्रता निकालने की एक विधि है, ठीक है, और ये केवल द्रव्यमान की दृष्टि से, ठीक है। आपको पता है पीपीएम है ना, द्रव्यमान की दृष्टि और आयतन की दृष्टि दोनों की दृष्टि से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अब ये द्रव्यमान की दृष्टि से बताया गया है, ठीक है। तो इसे द्रव्यमान प्रतिशत में दर्शाइए, मतलब जो पंद्रह पीपीएम जो अशुद्धियों का लेवल आया है इसको द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में दर्शाना है, मतलब आपको द्रव्यमान प्रतिशत कैलकुलेट करना है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जल के सैंपल में क्लोरोफॉर्म की मोललता, ठीक है, और जो क्लोरोफॉर्म है इस क्लोरोफॉर्म की आपको क्या ज्ञात करना है, मोललता ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है। तो यदि दोस्तों यदि आपसे बनता है तो ठीक है, बाकी मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूँ। आपको जो वीडियो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस न्यूमेरिकल के लिंक दिए हैं, तो आप जाकर देख सकते हैं। और बाकी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यूनिट सेकंड और यूनिट थ्री, यूनिट सेकंड और यूनिट थ्री के न्यूमेरिकल की जो प्लेलिस्ट है वो अलग से बनी हुई है, तो आप वहाँ पर जाकर भी इनको देख सकते हैं। समझ गए ना आप, ठीक है। चलो तो ये हो गया। नेक्स्ट है, शुद्ध जल की मोललता और मोलरता ज्ञात कीजिए यदि शुद्ध जल का जो घनत्व है एक मोल पर एम एल है, ठीक है। तो हमें शुद्ध जल की मोललता ज्ञात करना है और मोलरता ज्ञात करना है।
जबकि शुद्ध जल का घनत्व ये दिया हो, ठीक है, समझ गए ना। चलो सभी क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे चैनल की प्लेलिस्ट में मेरे भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्ड है, बारह दशमलव पाँच ग्राम यूरिया, मतलब बारह दशमलव पाँच ग्राम यूरिया है कि 170 ग्राम जल में विलयन के क्वथनांक में उन्नयन 0.63 के पाया गया, तो जल के लिए के बी बराबर ये दिया है, तो यूरिया के आणविक द्रव्यमान की गणना करना है, ठीक है। मतलब दोस्तों जो यूरिया है वो विलेय है, ठीक है, क्या है, विलेय, और 170 ग्राम जल है ये विलायक है, और क्वथनांक में उन्नयन मतलब del T B, del T B की वैल्यू दी है 0.693 के, है ना, और जो आपको है ना ये के बी की वैल्यू के और स्मॉल बी की वैल्यू ये दी है, ठीक है। तो आपको आणविक द्रव्यमान मतलब एम बी की आपको गणना करनी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आप कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। और सारे क्वेश्चन मैं बोल ही रहा हूँ ना, चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ये <clears throat> क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है और ये है zero point zero point zero five two, zero point zero five two mole per litre methanoic अम्ल मतलब S C double O H की जो चालकता है forty six point one five है, कितनी है, forty six point one five है, ये forty six one point one five है और ये siemens centimetre square mole inverse है। इसकी वियोजन की मात्रा, वियोजन की मात्रा मतलब अल्फा की वैल्यू क्या होती है, lambda M C upon lambda M infinity, ठीक है। और वियोजन स्थिरांक, वियोजन स्थिरांक क्या होता है, के अल्फा बराबर C alpha square upon one minus alpha, ठीक है, ये होता है। का परिकलन कीजिए, ठीक है। जबकि लैम्डा एच प्लस की three four nine point six दिया है और lambda H C double O infinity बराबर फाइव फिफ्टी फोर पॉइंट सिक्स ये दिया है, ठीक है। तो आपको पहले आपको ये वाली वैल्यू कैलकुलेट करना है और ये वाली वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद फिर आपको ये वाली वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये आपको दोनों चीज़ें आपको कंप्लीट करना है, ठीक है, समझ गए ना, थोड़ा सा मैंने समझा भी दिया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दो सौ अंठानवे केल्विन पर एक चालकता सेल जिसमें zero point zero zero one mole K C L विलयन है, मतलब एक चालकता सेल है, है ना, जिसमें zero point zero zero one mole K C L का विलयन भरा हुआ है, का प्रतिरोध मतलब आर, कैपिटल आर, ठीक है, ये है, और zero point zero zero one mole K C L विलयन की चालकता दो सौ अंठानवे केल्विन पर, ठीक है, ये चालकता, ठीक है, ये, ये आपकी जो है ना विशिष्ट चालकता आपको के की वैल्यू दी है, ठीक है, ये जो है ना किस विशिष्ट चालकता के की वैल्यू दी है, तो सेल स्थिरांक जी ज्ञात करना है, ठीक है। तो आपको पता है मेरे भाई के बराबर क्या होता है, सी जी होता है, के बराबर सी जी होता है इनमें संबंध, ठीक है। तो सी की जगह आप क्या करना, सी की जगह वन अपॉन are रख देना, क्योंकि सी बराबर वन अपॉन are होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जी की वैल्यू ज्ञात करना है, ठीक है, के की वैल्यू आपको दी है, आर की वैल्यू दी है, तो दोनों को, दोनों को रख देना, फिर इनका क्रॉस मल्टीप्लाई करके गुणा कर लेना, आंसर आपका आ जाएगा। तो ये दोस्तों आपके पांच क्वेश्चन हुए, I hope कि आपको समझ में आ गए होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और दोस्तों हाँ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और मैं ये कहने वाला था कि आपको जैसे ही आप होमवर्क कंप्लीट कर लेते हैं और हमें फिर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि सर हमारा होमवर्क कंप्लीट हो गया, ठीक है। इससे क्या होता है, हमें अच्छा लगता है यदि आप कमेंट करते हो और बताते हो कि आपने कंप्लीट कर लिया है, तो हमें अच्छा लगता है और हम सोचते हैं कि हाँ पढ़ रहे हैं बच्चे, ठीक है। चलो तो फिर दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you very much.